Hello friends, welcome my YouTube channel Gyan and Masti. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है यहाँ पे लिखा हुआ है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभ्याज गुणखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। यानी जो भी नंबर दिया गया है उसका पहले अभ्याज गुणखंड निकालना है और अभ्याज गुणखंड निकालने के बाद उसको गुणा के रूप में व्यक्त करना है। जो जो नंबर्स आप अभ्याज गुणखंड पढ़े होंगे बचपन में, तो यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे है 140 और इसका निकालना है अभ्याज गुणखंड। तो अभ्याज गुणखंड का नियम होता है कि अभ्याज गुणनखंड हमेशा अभाज्य संख्या के भाग देने से ही बनता है। अगर आपको अभाज्य संख्या नहीं पता है तो मेरा फर्स्ट लेक्चर Introduction का देखिए, उसमें अभाज्य संख्या बाकी जो भी संख्या है सम विषम प्राकृतिक सम पूर्णांक उसमें बताया गया है। सबसे पहली बात, इस सवाल को बनाने के लिए आपको अभाज्य संख्या पता होना चाहिए। या आप बचपन में अगर पढ़े हैं अभाज्य गुणनखंड कैसे निकालते हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप आसानी से निकाल सकते हैं। हमको क्या निकालना है, अभ्याज गुणनखंड। क्यों? क्योंकि इसमें लिखा है निम्नलिखित संख्याओं का अभ्याज गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। यानी जब तक अभ्याज गुणनखंड नहीं निकलेगा तब तक संख्या कैसे पता चलेगा कौन कौन संख्या से वो भाग लग रहा है। यानी सबसे पहले हमको क्या निकालना पड़ेगा, अभ्याज गुणनखंड। किसका, 140 का। तो चलिए सबसे पहले दो से भाग देते हैं। दो से भाग देंगे तो ये कटेगा 70 बार में, फिर दो से भाग देंगे 35, फिर पाँच से भाग देंगे 7, फिर सात से भाग देंगे ये कटेगा आपका एक बार में। यानी यहाँ पे जो हमारा 140 का गुणनखंड आया वो आया दो, तो यहाँ पे लिख देंगे दो इंटू दो, फिर फाइव, फिर सेवन। हो गया आंसर। एकदम इजी सवाल है। उसी प्रकार से दो नंबर है एक सौ छप्पन, सेम इसका भी क्या कीजिए, अभ्याज गुणनखंड निकालिए। दो से दो सत्ते चौदह, दो आठ सोलह, फिर दो से दो तीन छः, दो नौ अठारह, फिर तीन से तेरह, फिर तेरह से तेरह कम तेरह। अब इसको आप कैसे लिखिएगा, तो एक सौ छप्पन बराबर क्या क्या हो जाएगा, दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तेरह, यही है। चौथा जो आपका सॉरी तीसरा जो सवाल है वो है तीन हजार आठ सौ पच्चीस। तो इसका जब हम गुणनखंड निकालेंगे तो तीन हजार आठ सौ पच्चीस अब दो से तो भाग लगेगा नहीं क्योंकि लास्ट में विषम संख्या है। तो चेक करेंगे ये तीन से भाग लगेगा कि नहीं, तो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दो तेरह दो तेरह पाँच अट्ठारह, तीन से भाग लग जाएगा। तो तीन एकम तीन, यहाँ पे आ गया एक, ये सॉरी तीन एकम तीन कट गया, ये हो जाएगा तीन दूना छः, दो आ यहाँ पे आ गया, तीन सत्ते इक्कीस और तीन पच्चे पंद्रह, बारह सौ पचहत्तर। अब भाग दे के चेक कर सकते हैं। जैसे बारह सौ पचहत्तर मान लीजिए आपको समझ में नहीं आया कहाँ से आया, तो तीन से इधर साइड में भाग दे सकते हैं इसे, तीन एकम तीन जीरो, फिर आठ उतरेगा तो तीन दूना छः, आठ में छः गया दो, फिर दो आएगा, तीन सत्ते इक्कीस, फिर एक आएगा, फिर पाँच, तीन पचे पंद्रह, ये हो जाएगा बारह सौ पचहत्तर, तो हमने लिख दिया बारह सौ पचहत्तर, लेकिन अभाज्य गुणनखंड निकालते समय ये नहीं लिखा जाता है। हमारा निकल गया बारह सौ पचहत्तर। ये देखते हैं तीन से भाग लगेगा नहीं, ये भी लग जाएगा, तो इसको भी तीन से काट देंगे, तीन चौका बारह, तीन दूना छः और तीन पचे पंद्रह। अब तीन से नहीं लगेगा, अब पाँच से कटाएंगे, पाँच आठ है चालीस, पाँच एकम पाँच, सॉरी पाँच आठ है चालीस, और ये हो जाएगा पाँच पचे पच्चीस। फिर पाँच से कटाएंगे तो सत्रह पचे पचासी, फिर सत्रह से सत्रह एकम सत्रह, यानी तीन हजार आठ सौ पच्चीस का जो गुणखंड आया वो आया तीन गुणा तीन गुणा पाँच पाँच गुणा सत्रह। ये आपका आंसर हो गया, ये आंसर हो गया यहाँ पे, यहाँ पे ये आंसर और यहाँ पे ये आंसर। चौथा जो सवाल है आपका है पाँच हजार पाँच, इसका फैक्टर निकालिए, पाँच से कटेगा एक जीरो जीरो एक। अब ये सात से कटेगा कि नहीं, सात से देखिए कटाते हैं, कटेगा तो कटा देंगे, सात एकम सात, तीन यहाँ पे आ गया, सात चौका अट्ठाईस, सात त्रिका इक्कीस, एक सौ तैंतालीस बार में कट गया। अब ये तेरह से कटेगा शायद, या ग्यारह से भी कट जाएगा, ग्यारह से कटेगा कितने बार में, तेरह बार में, और फिर तेरह से तेरह एकम तेरह। तो यहाँ पे जो पाँच हज़ार पाँच का गुणखंड आया वो आया गया पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह गुणा तेरह, ये आपका आंसर हो गया। पांचवा जो हमारा सवाल है वो है सात हजार चार सौ उनतीस, सॉरी चार सौ उनतीस, इसका गुणखंड निकालना है तो निकाल लेते हैं यहीं पे, सात चार ग्यारह, ग्यारह नौ बीस दो बाईस, ये तीन से नहीं कटेगा, चार पाँच छः से तो कटेगा नहीं, जब दो से तीन से नहीं कटा तो छः से भी नहीं कटेगा, सात सात से चेक कर लेते हैं, सात सात से भी नहीं कटेगा, आठ नौ दस ग्यारह से चेक करते हैं, ग्यारह से कटेगा कि नहीं, ग्यारह छक छाछठ, छाछठ चौदह में छः हो गया आठ, यहाँ पे ग्यारह सते सतहत्तर और बारह में सात गया, पहले ग्यारह से भाग ले लेते हैं, इधर भाग दे देते हैं, सात चार दो नौ, यहाँ पे चार है तो ये हो जाएगा ग्यारह पच पचपन, ग्यारह छक छाछठ, चौदह में छः गया आठ, नौ ग्यारह आठ अट्ठासी, ये हो जाएगा, सॉरी सॉरी गलत गलत गलत, ये हो जाएगा आपका ग्यारह छक छाछठ, चौदह में छः ग्यारह, दो यहाँ पे आ जाएगा, ग्यारह सते सतहत्तर, बारह में सात गया पाँच, ग्यारह से भी नहीं कटेगा। तेरह से देखते हैं, तेरह दूना छब्बीस, उनतालीस, तेरह चौका बावन, तेरह पच्चीस पैंसठ, पैंसठ तो चौदह में से पाँच गया नौ, दो यहाँ पे आ जाएगा तो बानवे हो जाएगा, तेरह से इक्यानवे, तेरह से भी नहीं कटेगा तो पंद्रह सत्रह, सत्रह से देखते हैं कटता है कि नहीं, सत्रह से यदि भाग दीजिएगा सात चार दो नौ, तो ये हो जाएगा सत्रह ते इक्यावन, सत्रह चौका अड़सठ, चौदह में से आठ गया छः दो, सत्रह तिहाई इक्यावन, दो में से एक गया एक, छः में से पाँच गया एक नौ, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस। देखिए सत्रह से कट गया, यहाँ पे कटा देंगे सत्रह से कितना बार में, तो चार सौ सैंतीस बार में कट गया सत्रह से। सत्रह के बाद फिर ये सत्रह से कटेगा, सत्रह ते इक्कीस, सत्रह चौका अट्ठाईस, सत्रह सत्रह चौंतीस, सत्रह ते इक्यावन, सत्रह दूना चौंतीस, तो तेरह में चार गया नौ, सात, तेरह से फिर नहीं कटेगा, सॉरी सत्रह से नहीं कटेगा, अठारह उन्नीस से चेक करते हैं कटेगा कि नहीं, तो उन्नीस से यदि आप कटाते हैं तो यह है चार सौ सैंतीस, उन्नीस दूना अड़तीस, तेरह में से आठ गया पाँच, सत्रह उन्नीस उन्नीस हाँ तेईस बार में उन्नीस से कटेगा तेईस बार में, फिर तेईस से तेईस एकम तेईस, तो यहाँ जो हमारा गुणखंड आया वो आ गया सत्रह गुणे उन्नीस और गुणा में तेईस, आपका ये हो जाएगा आंसर। तो यही अभ्यास गुणखंड है जो कि आपको बचपन में पढ़ाया गया है, नाइन्थ क्लास में, ये सब एट क्लास का सिलेबस है। इजी सवाल है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए ये हमारा दूसरा क्वेश्चन है। देखिए बोर्ड पे ध्यान से समझिए क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्म, युग्म मतलब जोड़ा, ये जो निम्नलिखित पूर्णांक दिया गया है दो दो को, इनका एचसीएफ निकालना है और एलसीएम निकालना है और इसके बाद इसकी जांच करना है। तो जांच कैसे करना है भाई, तो ये फॉर्मूला ऑलरेडी आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है, इस फॉर्मूला पे चेक करना है। क्या, दो संख्याओं का गुणनफल, यानी ये दोनों संख्या है, उन दोनों को गुणा कर दें बराबर एचसीएफ गुणा एलसीएम, यानी इसका जो आप एचसीएफ निकालिएगा और एलसीएम निकालिएगा उन दोनों को गुणा के योगफल के, सॉरी गुणनफल के बराबर होगा। मतलब इन दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर होगा इन दोनों संख्याओं के एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर। इसी फार्मूला से हमको चेक करना है। तो सबसे पहले एचसीएफ निकालते हैं और एलसीएम निकालते हैं। इसके पहले एचसीएफ जो है आप बचपन में पढ़े होंगे भाग विधि के द्वारा, जो एचसीएफ आप लोग बनाते हैं वो भाग विधि के द्वारा होता है। एचसीएफ तीन प्रकार से बनाया जाता है। एक तो अभी जो अभी बताने वाले हैं वो बचपन में आप पढ़ते हैं डिवीजन मेथड, एक वो दो मेथड हो गया, और तीसरा जो एक्सरसाइज 1.1 है आपके क्लास का, वो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के द्वारा एचसीएफ निकाला जाता है। तो ये तीन मेथड से आप एचसीएफ निकाल सकते हैं। तो जो कि पहला मेथड तो आप लोगों को बचपन में ही बताया जाता है, दूसरा मेथड हम 1.1 में ही बता दिए हैं, और ये भी हम तीसरा तरीका सीखेंगे कि यदि दो नंबर दिया हुआ हो तो उसका एचसीएफ कैसे निकालेंगे। तो चलिए एचसीएफ निकालते हैं, किसका किसका, तो 26 का और इक्यानवे का। तो एचसीएफ निकालने से पहले देखिए क्या करते हैं, तो एचसीएफ निकालने के लिए सबसे पहले उन दोनों संख्याओं का हम फैक्टर निकाल लेते हैं। क्या निकालते हैं? फैक्टर मतलब गुणनखंड। जो अभी इसके पहले गुणनखंड बताए थे वही गुणनखंड है। तो 26 का गुणनखंड हो जाएगा दो गुणे तेरह, तेरह दूना छब्बीस, और इक्यानवे का गुणनखंड हो जाएगा सात गुणा तेरह, तेरह सते इक्यानवे। अब जो दोनों में कॉमन हो जाए वही आपका हो जाएगा एचसीएफ। जो दोनों में कॉमन, दोनों में कॉमन क्या है? तेरह, तो तेरह एचसीएफ हो गया। कभी कभी क्या होता है, और गुणनखंड बनाने पर केवल एक ही डिजिट नहीं और कोई डिजिट भी यदि कॉमन आ जाता तो उसको भी हम लोग कॉमन करके यहाँ पे लिखते हैं, लेकिन इसमें केवल तेरह है तो हमने तेरह लिखा। अब क्या निकालना है? एलसीएम। एचसीएफ निकल गया आपका, जो कॉमन है उसको लिख दीजिए। एलसीएम निकालने के लिए क्या करते हैं वो, तो जो बच गया उसको लिखिए और साथ में जो एचसीएफ आया है आपको उसको भी लिखना पड़ेगा, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। कैसे करना है? सबसे पहले जो दोनों में कॉमन आए वो आपका एचसीएफ, जो बचा उसको लिखना है और साथ में जो एचसीएफ आया है उसको लिखना है। तब इन दो तीनों को गुणा करेंगे तब हमारा आएगा क्या? एचसीएफ। तो चलिए गुणा करते हैं, ये हो जाएगा तेरह सत्ते इक्यानवे और इक्यानवे दूना हो जाएगा एक सौ बयासी। तो ये निकल गया एक सौ बयासी निकल गया हमारा क्या? एलसीएम, और तेरह निकल गया एचसीएफ। अब ये जो हम बनाए हैं वो सही है कि गलत, इसको हमको जांच करना है। क्या करना है? जांच। क्वेश्चन में लिखा है, इसकी जांच कीजिए। किस फॉर्मूला से? तो ये फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ। तो दोनों संख्या कौन कौन है? एगो संख्या आपका 26 है, दूसरा इक्यानवे है। तो इन दोनों को गुणा करना है बराबर एलसीएम हमारा आया है तेरह और एचसीएफ आया है, सॉरी एलसीएम आया है एक सौ बयासी और एचसीएफ आया है तेरह। इन दोनों को भी गुणा करना है। अगर ये दोनों गुणा करने के बाद बराबर हो गए तो आपका ये जो सवाल है वो सही है, अगर नहीं हुआ तो गलत है। तो करते हैं, इक्यानवे में छब्बीस से गुणा कीजिए, छब्बीस गुणा इक्यानवे, तो ये हो जाएगा छः और नौ छः चौवन, चौवन दो छप्पन का छः पाँच, नौ दो अठारह पाँच तेईस, ये हो जाएगा तेईस सौ छाछठ। और इसको भी आप गुणा कर लीजिएगा, ये भी आएगा आपका तेईस सौ छाछठ। तो ये हमारा बन गया कितना नंबर सवाल, ये हो गया एक नंबर सवाल कंप्लीट। किसका एक नंबर? तो दो का एक नंबर। अब आते हैं हम दो के दो नंबर के पास, केवल इसको बता देते हैं, बाकी यही दोनों तरीके से आप ये भी बना सकते हैं।
तो चलिए दूसरा सवाल जो है उसको देखते हैं। दूसरा सवाल है 510 और इधर है आपका बानवे। तो 510 के यदि आप गुणनखंड निकालिएगा, इधर साइड में निकाल लेते हैं, तो दो दूना चार, दो पचे दस, दो पचे दस, दो सौ पचपन, दो से तो कटेगा नहीं, तीन से कटेगा, तीन आठ चौबीस, तीन पचे पंद्रह, फिर पाँच से सत्रह पचे पचासी। यानी यहाँ पे हमारा गुणनखंड देखिए साइड में निकाले हैं तो 510 का गुणनखंड आया है दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह, ठीक है। अब है बानवे, तो बानवे का भी गुणनखंड निकालिएगा तो ये हो जाएगा दो चौका दो छक बारह, फिर दो से दो चार, दो तीन छः, तेईस दूना छियालीस, तो ये हो जाएगा दो गुणा दो गुणा तेईस। यहाँ पे देखिए इसका गुणनखंड ये आया, तो हमने गुणनखंड को लिखा। अब क्या निकालना है गुणनखंड निकालने के बाद एच सी एफ और उसके बाद एल सी एम। तो एच सी एफ कैसे निकलेगा अभी आपको बताया हमने, कैसे, जो दोनों में कॉमन हो उसको लिखना है। दोनों में कॉमन क्या है, दो, तो दो एच सी एफ, ठीक है। और जो बच गया उसके बाद उसको एल सी एम में लाके लिख देना है। तो बचा क्या, इधर तीन बचा, पाँच बचा, इधर सत्रह, इसमें बचा दो गुणा तेईस, सबको गुणा करेंगे, पाँच दूना क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, दस, ठीक है ना। फिर पाँच दूना दस, वही हो जाएगा सत्रह, सत्रह ते इक्यावन और गुणा दस और बचेगा आपका तेईस। इसको भी गुणा करते हैं तो जब इक्यावन में दस से गुणा करेंगे तो पाँच सौ दस, इधर बच गया आपका तेईस, तो पाँच सौ दस और तेईस को जब गुणा कीजिएगा तब आपका आ जाएगा क्या, गुणा कर लीजिए पाँच सौ दस में तेईस से, तो ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह और जीरो दो पाँच दो दस, जीरो तीन पाँच दो सात एक एक, ग्यारह हजार सात सौ तीस, ग्यारह हजार सात सौ तीस, ये आया आपका क्या गुणनफल, किसका किसका, तो है सारा का। एलसीएम निकल गया, कितना है ग्यारह हजार सात सौ तीस। अब हमको इसको जांच करना है, तो अभी आपको जांच का फॉर्मूला हमने बताया क्या होता है, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ। तो दोनों संख्या कौन कौन है, एक आपका है 510 और दूसरा है बानवे, और इधर आपका आया है एलसीएम गुणा एचसीएफ, एलसीएम आया है ग्यारह हजार सात सौ तीस और एचसीएफ आया है दो। तो चलिए फिर 510 में हमको क्या बानवे से गुणा करना पड़ेगा, गुणा है तो गुणा तो करना पड़ेगा। तो 510 का मतलब इक्यावन, लास्ट में हम जीरो लगा लेंगे, फिर इक्यावन में बानवे से हम क्या करते हैं गुणा कर लेते हैं, दो एकम दो, कुछ गलत तो नहीं हो रहा है ना इसमें। दो एकम दो और ये हो जाएगा पाँच दूना दस और नौ एकम नौ, दस और नौ उन्नीस का नौ, हाथ में अब कितना आया एक, पाँच नौ पैंतालीस और एक हो जाएगा छियालीस, ये हो जाएगा चार हजार सॉरी छिया नौ सौ बीस, छियालीस हजार नौ सौ बीस। और उधर भी, उधर भी इतना ही आना चाहिए, क्या मिस्टेक कर दी हम लोग यार। तीन दूना पाँच सौ दस का जब फैक्टर निकालेंगे तो ये हो जाएगा दो से दो दूना चार, एक आ जाएगा, दो पच्चे दस, दो पच्चे दस, फिर दो से दो एकम दो, सॉरी दो से तो कटेगा नहीं, तो तीन से कटाएंगे, तो तीन से तीन आठ चौबीस, तीन पच्चे पंद्रह, फिर पाँच से सत्रह पच्चे पचासी, यानी ये हो जाएगा दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सत्रह, ठीक है। दूसरा हमारा बानवे है, तो बानवे को यदि आप काटते हैं दो से तो दो चौका आठ, यहाँ पे एक आ गया, दो छः बारह, दो से तेईस दूना, तो ये भी ठीक है। एलसीएम निकाल दिए, जो कॉमन आया वो एलसीएम हो गया दो, क्या बच गया हमारा, इधर बच गया तीन, पाँच इंटू सत्रह, फिर इंटू में बच गया, यहाँ पे आ गया दो और ये आ गया आपका तेईस। इन दोनों को जब गुणा किए हम तो हमारा कितना आया, पाँच दूना दस, सत्रह चौंतीस, सत्तर तेईस इक्यावन, तेईस का तेईस, ठीक है। जब दस से गुणा कर दिए तो ये हो गया पाँच सौ दस, तेईस का तेईस, और पाँच सौ दस मतलब हो गया आपका कितना, पाँच सौ दस में तेईस से जब गुणा करेंगे तो आपका आएगा तेईस दूना छियालीस। कुछ तो मिस्टेक हम लोग कर रहे हैं। बानवे, तेईस दूना छियालीस, अगर आप इक्यावन में तेईस से गुणा कीजिए तो ये हो जाएगा आपका तीन का तीन, और पाँच तीन पंद्रह, और दो एकम दो पंद्रह दो सत्रह का सात, पाँच दूना दस, और दस दस एक ग्यारह, ग्यारह हजार सात सौ तीस, ठीक तो है। फिर इधर आ गया दो संख्याओं गुणनफल बराबर एलसीएम गुणा एचसीएफ, तो ये हो जाएगा हमारा दो संख्या गुणा, दोनों संख्या कौन कौन है, पाँच सौ दस और बानवे, तो पाँच सौ दस और बानवे बराबर एक हज़ार सात सौ सॉरी ग्यारह हज़ार सात सौ तीस, ये हमारा एलसीएम आया है और एचसीएफ हमारा आया है दो, तो इसको गुणा करेंगे तो जीरो है, तीन दूना छः, सात दूना चौदह का चार, दो कम दो एक हासिल तीन, फिर दो, तेईस हज़ार चार सौ साठ। इधर हम गुणा कर रहे हैं अगर इसको इक्यावन में बानवे से गुणा कर रहे हैं तो उतना ही आएगा, छियालीस हज़ार नौ सौ बीस। तो फिर गलत कहाँ हो जा रहा है यार, दोनों तो ठीक है। ओ सॉरी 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 सॉरी, देखिए कहाँ गलती कर रहे हैं हम लोग। एलसीएम जो बच गया वो तो लिखना ही है, साथ में एचसीएफ वाला भी लिखना है। देखिए क्योंकि यहाँ पे भी एलसीएम तेरह आया था ना, तो जो बच गया वो दो सात तो लिखे थे, साथ में एचसीएफ वाला भी लिखे थे, यानी यहाँ पे एक और दो आके गुणा हो जाएगा, क्योंकि एचसीएफ दो है ना, ये दो यहाँ पे भी आ जाएगा, तो यहाँ पे भी दो से गुणा हो जाएगा, है कि नहीं। तो ये कितना हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा हमारा कितना, तेईस हजार चार सौ साठ। एलसीएम निकल गया। अब एलसीएम जब निकल गया तेईस हजार चार सौ साठ और एचसीएफ हमारा है दो, जब इससे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा छियालीस हज़ार नौ सौ बीस। ये हमारा हो जाएगा आंसर। थोड़ा टाइम लगा इसके लिए सॉरी। और बाकी ये जो तीन नंबर क्वेश्चन है ये आप सेम इसी तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। बस स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम अगला लेक्चर लेके आते हैं।